जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और आज के इस वीडियो में हम 19 फरवरी 2021 को RRB NTPC के जो दूसरे शिफ्ट का एग्जाम हुआ है उसमें पूछे गए जीके और करंट अफेयर्स के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV Guruji या फिर KV guruji dot in के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। आज के अगर हम लोग सेकंड शिफ्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर कई सारे प्रश्न बिल्कुल नए थे, यानी कि आप कह सकते हैं कई सारे यहाँ पर नए प्रश्न पूछे गए, कुछ ही प्रश्न थे जो कि आपके यहाँ पर रिपीटेड रहे थे। तो चलिए देख लेते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न यहाँ पर पूछे गए थे। तो पहला प्रश्न पूछा गया था कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला क्या है, तो ये आपका एक रिपीटेड क्वेश्चन था। प्लास्टर ऑफ पेरिस के फार्मूला की बात करते हैं तो ये होता है सी ए एस ओ फोर का होल ट्वाइस एच टू ओ, या फिर इसे इस प्रकार से भी लिखा जाता है C A S O four dot one by two H two O. तो दोनों प्रकार से इसे लिखा जा सकता है। तो जो यहाँ पर रहा होगा वह आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। इसी प्रकार से आपको जिप्सम का भी याद रखना है। तो जिप्सम की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका फार्मूला होता है C A S O four dot two H two O, तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि जो आपका एन एच फोर्टी फोर है वह कितने राज्यों से होकर के गुजरती है। तो यहाँ पर अगर आप लोग विकिपीडिया के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पर मेंशन किए गए हैं तेरह राज्य, लेकिन जो आपका ऑप्शन था उसमें मैक्सिमम बारह राज्य ही दिया गया था, तो उसके हिसाब से आप यहाँ पर बारह को करेक्ट करेंगे। लंबाई की बात करते हैं तो सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। और यहाँ पर आपको याद रखना है कि जम्मू कश्मीर के श्रीनगर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से ये जोड़ती है। तो ये सारे वे तेरह राज्य हैं जिनसे होकर के यह गुजरती है। मैप में भी आप लोग देख सकते हैं कि जम्मू कश्मीर से ये शुरू होता है, उसके बाद में पंजाब, फिर आपका दिल्ली हो गया, फिर उसके बाद में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, फिर आपका इसके अलावा यहाँ पर तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है, केरल है। तो इन राज्यों से होकर के एन एच फोर्टी फोर गुजरता है। इसी प्रकार से आपका एन एच ट्वेंटी सेवन भी है जो कि हमारे यहाँ का सबसे बड़ा राजमार्ग है। ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे। अच्छा, कहाँ पर ये दोनों मिलते हैं वह भी पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा झांसी में ये दोनों आपस में जाकर के मिलते हैं। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप एन टी पी सी, S S C या किसी अन्य एग्जाम के लिए स्टेटिक जीके की तैयारी बहुत ही अच्छे से करना चाहते हैं, करंट अफेयर की तैयारी भी अच्छे से करना चाहते हैं, तो अनअकैडमी के ऊपर रोज़ मेरी लाइव क्लासेज होती हैं। तो लिंक आपको अनअकैडमी पे मेरी प्रोफाइल का दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो जरूर कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फ्री क्लासेस की खास बात यह होती है कि वहां पर आप लाइव मुझसे डाउट भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा हर क्लास के बाद में आपको फ्री में पीडीएफ भी दिया जाता है, तो दोनों फायदा यहाँ पर आप उठा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अनअकैडमी के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई प्लस कोर्स खरीदना चाहते हैं तो सिंपली आपको यूज़ करना है कोड के वी टेन, इससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया था कि हड़प्पा सभ्यता के जो सिक्के होते थे उनका आकार किस प्रकार का होता है, तो इसका उत्तर मुझे नहीं मिला है। आप में से अगर किसी को पता है तो वह नीचे कमेंट में बता सकता है। फिर एक प्रश्न पूछा था कि इनमें से कौन सा रोग मच्छर के काटने से होता है, यानी कि मस्कीटो से होने वाले डिसीज के बारे में पूछा था। ऑप्शन में यहाँ पर मलेरिया नहीं दिया था, ना तो आपका जीका था, ना तो आपका यहाँ पर चिकनगुनिया था, ना तो आपका डेंगू था। ऑप्शन में दिया गया था फाइलेरिया। तो फाइलेरिया की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके मच्छरों से भी होता है। इसके अलावा जो ब्लैक फ्लाई होती है उससे भी फाइलेरिया नाम की डिसीज होती है, तो ये आपको याद रखना है। बाकी आपको पता ही होगा कि एडीज एजिप्टी मस्कीटो, जिसे हम लोग टाइगर मस्कीटो के नाम से जानते हैं, इससे आपका डेंगू, चिकनगुनिया और जीका नाम की डिसीज होती है। इसी प्रकार से अगर हम लोग बात करते हैं मलेरिया की, तो मादा एनोफिलीज से आपकी मलेरिया होती है। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था कि आई बी एम 370 किस जनरेशन की कंप्यूटर है। अब इसका सही उत्तर होगा थर्ड जनरेशन। क्यों थर्ड होगा? क्योंकि अगर हम लोग तीसरी पीढ़ी की बात करते हैं तो वह आपका चला था 1964 से 71 तक। कब से? 1964 से 71 तक चला था। और ये जो आपका आई बी एम 370 कंप्यूटर है ये बनाया गया था 1970 में, तो इसलिए थर्ड जनरेशन की यह एक कंप्यूटर है। इसी प्रकार से आई बी एम 360 की बात करते हैं तो ये भी थर्ड की है। आई बी एम 380 की अगर आप लोग बात करेंगे तो ये आपके फोर्थ जनरेशन की कंप्यूटर है, क्योंकि इसका विकास 1981 के बाद में हुआ था। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि स्टील की जो डस्टबिन होती है इसका निर्माण किस सरकारी कंपनी के द्वारा किया गया। तो 2019 में हमारे यहाँ की जो steel authority of India limited है, यानी कि सेल है, उसके द्वारा इसका निर्माण किया गया था। तो ये आपको याद रखना है कि 2019 में इसे लॉन्च किया गया था। बाकी सेल की अगर हम लोग बात करते हैं तो अनिल चौधरी इसके अध्यक्ष थे, लेकिन अब उनके स्थान पर सोमा मंडल जनवरी 2021 से इसकी पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था कि डॉक्टर हरविंद हरगोविंद खुराना को किस वर्ष चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो इन्हें यह पुरस्कार मिला था 1968 में। कब? 1968 में। लेकिन बाद में इसका जो उत्तर है वह कंफर्म हुआ कि ये पूछा गया था कि किसके लिए इनको ये पुरस्कार मिला था। तो ध्यान रखिएगा, चिकित्सा के क्षेत्र में जो कृत्रिम जीन संश्लेषण होता है उसके लिए डॉक्टर हरगोविंद खुराना को यहाँ पर पुरस्कार मिला था। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि धन्वंतरी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से था कि अगर अर्जुन पुरस्कार जो आपका है, ये रीजनिंग का प्रश्न था कि अर्जुन पुरस्कार अगर आपका खेल के फील्ड में दिया जाता है तो धन्वंतरी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो ये आपके दिया जाता है आयुर्वेद के क्षेत्र में, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस भी हम लोग मनाते हैं इन्हीं के जन्म दिवस जन्म दिवस के अवसर पर, तो 25 अक्टूबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस। अगला प्रश्न पूछा गया कि अलवर से गुजरने वाली जो आपकी अक्षांश रेखा है किस राज्य से होकर के गुजरती है। तो अगर आपको मैप बहुत अच्छे से पता होगा तभी आप इसका उत्तर कर पाएंगे। तो इसका उत्तर हो जाएगा सिक्किम। कैसे सिक्किम होगा अभी मैं आगे आपको मैप के माध्यम से इसे दिखाऊंगा।
फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि आंवले में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो आसान सा प्रश्न था। आंवले में आपका होता है विटामिन सी, जिसका रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड इसका नाम है। और मुख्य रूप से जो भी आपके खट्टे फल होते हैं यानी कि साइट्रिक फूड होते हैं उनमें विटामिन सी पाया जाता है। इसकी कमी से रोग कौन सा होता है? तो स्कर्वी रोग इसकी कमी से होता है। तो आइए देखते हैं कि अलवर से जो आपकी अक्षांश रेखा गुजरती है वह हमारे किन राज्यों से होकर के गुजरती है। तो ये आपके सामने मैप है, यहाँ पर आप देखिए ये है राजस्थान और यहाँ पर आपको मिलेगा अलवर। तो अलवर से अगर आप लोग एक सीधी लाइन को ड्रा करेंगे तो ये उत्तर प्रदेश से जाती है, कुछ हिस्सा आता है बिहार में और उसके बाद में ये जा रही है सिक्किम से। तो इस प्रकार से जब आप वहाँ पर मैप बना करके उसके बाद में इस प्रकार से लाइन खींचेंगे तो इन प्रकार के प्रश्नों का उत्तर दे पाएंगे। फिर अगला प्रश्न पूछा गया था कि स्वर्णिम चतुर्भुज जो योजना है यानी कि जिसे हम लोग गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के नाम से जानते हैं, ये किससे संबंधित है? तो ये योजना हमारी 2001 में लॉन्च की गई थी। मुख्य रूप से उद्देश्य था कि हमारे यहाँ पर जो चार महानगर हैं उनको आपस में कनेक्ट किया जाए, तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। तो इनको आपस में जोड़ने के लिए 2001 में इसको लॉन्च किया गया था। 2012 में ये आपकी पूरी हो चुकी है। फिर एक प्रश्न था कि विभिन्न प्रजातियों के लिए जो रेड डेटा बुक है किस संस्था के द्वारा बनाया जाता है? तो सी बी टी टू का जो कल हम लोगों ने पेपर डिस्कस किया था उसमें भी आखिरी प्रश्न यही था कि किन कैटेगरी में यहाँ पर जो आपकी स्पीसीज होती हैं उनको आई you C N register करता है। तो मैंने आपको बताया थी कुल आठ कैटेगरीज होती हैं और इसी के लिए I U C N red data book को यहाँ पर निर्मित करता है। आई you C N का पूरा नाम क्या है? तो इसका नाम है international union for conservation of nature. 1948 में इसकी स्थापना हुई थी और मुख्यालय का नाम आप नीचे कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था कि खाद्य श्रृंखला में जब प्राथमिक से द्वितीयक आहार को ग्रहण करता है तो कितनी ऊर्जा को प्राप्त करता है? तो यहाँ पर 10% ऊर्जा को प्राप्त करता है। कैसे, अभी हम लोग डायग्राम के माध्यम से देखेंगे। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि ब्लड प्रेशर जो आपका होता है उसको कौन सी ग्रंथि नियंत्रित करती है? तो ब्लड प्रेशर की अगर हम लोग बारे में बात करें तो दो हमारी ग्रंथियां होती हैं जो कि इसको नियंत्रित करती हैं। कौन कौन सी? एक तो आपकी है एड्रिनल ग्लैंड और दूसरी आपकी है पिट्यूटरी ग्लैंड। तो यहाँ पर जो भी आपका ऑप्शन में रहा होगा वह यहाँ पर हो जाएगा करेक्ट। तो ये जो हमारी ग्लैंड होती हैं इनके द्वारा हार्मोन्स रिलीज किए जाते हैं और इसी से हमारा जो ब्लड प्रेशर होता है उसको नियंत्रित किया जाता है। अच्छा, खाद्य श्रृंखला वाला यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हमारे प्राइमरी प्रोड्यूसर हो गए। यहाँ पर एनर्जी है बीस हज़ार किलो कैलोरी। यहाँ से जब आपके सेकेंडरी कंज्यूमर के पास जाती है तो मात्र दो हज़ार जाती है, यानी कि आप देख सकते हैं इनको केवल दस परसेंट ही मिला है। फिर यहाँ से जब सेकेंडरी में जाता है तो दो सौ हो गया। इसी प्रकार से जब टर्शियरी में जाएगा तो ये आपका बीस बचता है और जब ये आपके चौथे फेज में पहुंचता है तो वहाँ पर मात्र दो किलो कैलोरी ऊर्जा बचती है। तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं कि टेन परसेंट की कमी होती है, यानी कि टेन परसेंट ऊर्जा यहाँ पर मिलता है, बाकी जो नाइन्टी परसेंट एनर्जी होती है वह अन्य माध्यम से यहाँ पर लॉस हो जाती है।
फिर एक प्रश्न पूछा गया कि कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? कई बार ये पहले भी पूछा जा चुका है। तो इसका निर्माण करवाया था नरसिंह देव प्रथम ने। किसने? नरसिंह देव प्रथम के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। उड़ीसा में यह मंदिर आपको देखने को मिलेगा। और नरसिंह देव प्रथम की बात करते हैं तो ईस्ट गंगा डायनेस्टी के थे ये। किसकी थे? ईस्ट गंगा डायनेस्टी के ये शासक थे। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि अमेरिका की जो उपराष्ट्रपति हैं जिनका नाम है कमला हैरिस, ये किस जिले से संबंधित है? तो यहाँ पर राज्य का नाम ना पूछ करके पार्टिकुलर जिले का नाम पूछा गया था। तो तमिलनाडु में एक जिला है जिसका नाम है नागपट्टिनम, तो हमारी जो कमला बुआ हैं वह वहीं से संबंधित हैं। तो याद रखिएगा अमेरिका के इतिहास में ये पहली महिला राष्ट्रपति बनी है, महिला उपराष्ट्रपति ये बनी है। राष्ट्रपति तो जो बाइडन बनी है। अलग राज्य के निर्माण के लिए संविधान की किस अनुसूची में संशोधन करना होता है? तो यहाँ पर जो हमारे संविधान की पहली अनुसूची है जिसमें राज्य और संघ क्षेत्र के बारे में बताया गया है, वहाँ पर संशोधन होता है। आपको पता ही होगा कि हमारे संविधान का जो एक से चार तक का अनुच्छेद है वह राज्यों से ही संबंधित है, तो यहाँ पर संशोधन किया जाता है। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि जो आपकी गदर पार्टी है इसकी स्थापना कब और कहाँ पर हुई थी? तो अगर हम लोग गदर पार्टी की बात करते हैं तो ये प्रश्न पहले भी पूछा जा चुका है। इसकी स्थापना हुई थी 1913 में। कहाँ पर? सैन फ्रांसिस्को में इसकी स्थापना की गई थी, जो कि यूएसए का एक शहर है। और आपको याद रखना है कि लाला हरदयाल इसके संस्थापक रहे थे। कौन? लाला हरदयाल। अगला प्रश्न पूछा गया था कि मौद्रिक नीति का जो संचालन होता है वह किसके द्वारा किया जाता है? तो आसान सा प्रश्न था। मॉनेटरी पॉलिसी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका संचालन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि मौद्रिक नीति समिति में आपको कितने मेंबर देखने को मिलेंगे? तो ध्यान रखिएगा इसमें कुल छः मेंबर होते हैं। कितने? टोटल इसमें छः मेंबर आपको देखने को मिलेंगे, जिनमें आपके तीन होते हैं सरकार की तरफ से और तीन आपके होते हैं आरबीआई की तरफ से। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि नागालैंड राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो नागालैंड राज्य की बात करते हैं तो 1 दिसंबर उन्नीस को इसकी स्थापना की गई थी और भारतीय संघ में यह सोलहवें राज्य के रूप में शामिल हुआ था। तो याद रखिएगा 1 दिसंबर उन्नीस को स्थापना हुई थी। अब एग्जैक्ट यहाँ पर डेट के साथ में पूछा गया था, इसलिए यह प्रश्न हो गया था थोड़ा सा टफ। फिर एक प्रश्न था कि फुलकारी नाम की जो कला है वह किस राज्य से संबंधित है? तो ये कला आपके पंजाब से संबंधित है। कहाँ पे? पंजाब राज्य से ये कला संबंधित है। तो कपड़े पे डिजाइन वगैरह का निर्माण इस कला के अंतर्गत किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि समुद्रगुप्त के जो शिलालेख थे इनकी ऊंचाई कितनी है? तो याद रखेंगे इनकी जो ऊंचाई है वह है 35 फीट। कितनी है? 35 फीट आपको इसकी ऊंचाई देखने को मिलेगी। समुद्रगुप्त के बारे में आपको याद रखना है कि गुप्त वंश के ये शासक रहे थे और चंद्रगुप्त प्रथम, इसके अलावा जो लक्ष्मी देवी थी, कुमारी देवी, उनके बेटे थे समुद्रगुप्त। तो हो सकता है कि इनके मम्मी और पापा का नाम भी आपसे पूछ लिया जाए।
जैसे कुछ समय पहले जो आपके अशोक थे उनके दादाजी का नाम पूछा गया था, तो हो सकता है आपसे इनके बारे में भी पूछ लिया जाए। फिर एक प्रश्न था कि राष्ट्रपति के द्वारा जो यहाँ पर ऑर्डिनेंस जारी किया जाता है वह कितने समय के लिए वैध होता है, यानी कि जब हमारे संसद का कोई सत्र नहीं चल रहा होता है तो उस समय राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 123 का उपयोग किया जाता है और इसके द्वारा यहाँ पर अध्यादेश को जारी किया जाता है। तो ये जो अध्यादेश है वह छः माह के लिए वैलिड होता है। कितने दिनों के लिए? छः माह के लिए यह वैलिड होता है। फिर प्रश्न पूछा गया था कि भारत की जो पहली डबल डेकर ट्रेन है जिसका नाम है सिंहाद एक्सप्रेस, तो यह ट्रेन किन शहरों को आपस में जोड़ती है? तो ध्यान रखिएगा ये मुंबई से पुणे को आपस में कनेक्ट करती है। किसको? मुंबई से पुणे को आपस में कनेक्ट करती है। और अगर हम लोग इस ट्रेन की बात करते हैं तो 12 अप्रैल 1978 को इस ट्रेन को लॉन्च किया गया था। तो डेट भी आप थोड़ा सा याद रखेंगे, 12 अप्रैल 1978 को इसे लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि विश्व का जो सबसे पहला कंप्यूटर है उसका नाम क्या है? सुपर कंप्यूटर नहीं होगा, सुपर कंप्यूटर तो आपका सीडीसी था, लेकिन अगर हम लोग पहले कंप्यूटर की बात करते हैं तो इसका नाम था इनियाक। क्या नाम था? इनियाक इसका नाम था। फुल फॉर्म भी पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा electronic numerical integrated and computer, ये इसका पूरा नाम था। और अगर हम लोग इसकी बात करते हैं तो 1945 में ये पूरा बन करके तैयार हो गया था, 1946 में इसको लॉन्च किया गया था। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि माउंट एवरेस्ट पर 24 बार चढ़ाई करने वाली महिला का नाम क्या है? तो प्रश्न इस प्रकार से था कि 2019 में माउंट एवरेस्ट पर चौ-, 24 बार चढ़ाई करने वाली महिला कौन बनी थी? तो इनका नाम है कामी रीता शेरपा। क्या नाम है? कामी रीता शेरपा। नेपाल की है कामी रीता शेरपा और इन्होंने 2019 में ये रिकॉर्ड बनाया था। अगला प्रश्न पूछा गया था कि निम्न ज्वार भाटा, जिसे हम लोग लो टाइड्स कहते हैं, तो ये कब उत्पन्न होता है? तो ध्यान रखिएगा जब हमारी पृथ्वी इसके समकोण पे होता है आपका चंद्रमा और आपका सूर्य, यानी कि ये आपका पृथ्वी हो गया, यहाँ पर आपका चंद्रमा है, ये आपका सूर्य है, तो इसी को हम लोग लो टाइड की पोजीशन कहते हैं, यानी कि निम्न ज्वार की स्थिति इसे हम लोग कहते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था कि संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी भारत की तरफ से? तो ये आपकी थी विजय लक्ष्मी पंडित। उन्नीस सौ तिरपन चौवन में ये संयुक्त राष्ट्र महासभा की अध्यक्ष रही थी। आपको याद रखना है कि जो आपके संयुक्त राष्ट्र महासभा होती है वह सितंबर महीने से शुरू होती है और यहाँ पर जो अध्यक्ष होते हैं उनका कार्यकाल सिर्फ एक वर्षों का होता है। तो अभी तक जो यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष रहे हैं उनमें से एकमात्र भारतीय हैं विजय लक्ष्मी पंडित। कौन है? विजय लक्ष्मी पंडित एकमात्र भारतीय इसके अध्यक्ष रही हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था कि सर्व शिक्षा अभियान किस पीएम के द्वारा शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया था अटल बिहारी वाजपेयी ने 2001 में। कब? 2001 में इसकी शुरुआत की थी और उसी के बाद में 2002 में हमारे यहाँ पर संशोधन होता है 86, और जिसमें यह प्रावधान कर दिया जाता है कि जो भी 6 से 14 वर्ष के बच्चे होंगे उनको यहाँ पर जो राज्य होंगे वह मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रोवाइड कराएंगे। तो ये ध्यान रखिएगा कि सर्व शिक्षा जो अभियान है ये पीएम अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा 2001 में शुरू किया गया था।
फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि 2019 में जो आपका इंटरनेशनल मिलिट्री स्पोर्ट्स है वह कहाँ पर शुरू हुआ था? तो ध्यान रखिएगा ये खेल आपका हुआ था कहाँ पर? जैसलमेर में। कहाँ पर? राजस्थान का जो जैसलमेर है वहाँ पर इसका आयोजन किया गया था 2019 में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जैसलमेर। तो इस प्रकार से जो भी आपको प्रश्न, जो भी मुझे प्रश्न मिले थे उन सभी को मैंने डिस्कस कर लिया है। आज की जो आपके शिफ्ट के वीडियो होंगे, अगर आप उनके क्वेश्चन मुझे भेजना चाहते हैं तो nine eight three eight double four three one double zero पे आप उसको भेज सकते हैं। तो ये मेरा टेली व्हाट्सअप नंबर है, इसके ऊपर आप क्वेश्चन को भेज सकते हैं। बाकी अनअकैडमी के ऊपर मुझे फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।